नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं लाइब को जोन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपने फोन को CCTV केमरा कैसे बना सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फोन का प्ले स्टोर ओपन करना है इसके लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास नेट हो CCTV केमरा बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक सोब्टवेर डाउनलोड करना है उसके बाद कोई नेट की जरूरत नहीं पढ़ेगी तो आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन करें और यहां सर्च बोक्स में टाइप करें आईपी वेब केम देगे ब्रेंट्स इसका कुछ ऐसा आइकन दिखाई देगा इसको आप इंस्टोल करें यह इंस्टोलिंग हो रहा है फ्रेंट्स जैसे कि दोस्तों यह एप इंस्टोल हो चुगा है अब हमें इसको बेक करना है एक बार ओपन नहीं करना है तो दोस्तों इसके बाद आपको simply क्या करना है अपने मॉबाइल की सेटिंग में जाना है और अपने mobile का hot spot on करना है यहां से direct open नहीं हो रहा है क्योंकि दोस्तों इसमें screen record चालो है मैं यहां से open कर देता हूँ होट spot open होने के बाद आपको अपने laptop अगर आपके पास laptop वैथ हो आप अपने laptop में आपने जो अपने phone का wifi on किया है उससे connect करे अगर आपके पास laptop नहीं है तो आप दूसरे phone में भी अपने एक phone से दूसरे phone को wifi के साफ़ connect कर सकते हैं यह connect हो चुका है इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपने जो एप इंस्टॉल गिया है यह IP webcam इसको open करना है इसको open होने के बाद में आपको निचे जो option आ रहा है स्टार्ट सर्वर इस पर क्लिक करना है जह जह आप स्टार्ट सर्वर पर क्लिक करेंगे आपके mobile का camera open हो जाएगा अब आपको यह IP address दिखाई दे रहा है यह IP address आपको अपना browser open करना है और यहां पर इंटर करना है जैसा लिखा है 192 load जैसा इसमें दिखाई दे रहा है वैसा type करना है यह IP address सर्च बोक्स में type करने के बाद आपको इंटर करना है जैसे यह आप इंटर करेंगे आपके सामने यह window open होगी इस window में यह video रेंटर दिखाई दे रहा है इसमें browser पर क्लिक करना है जैसे यह आप browser पर click करेंगे आपकी mobile की screen laptop में या आपके PC में दिखाई देने लग जाएगी बिना किसी cable के अब जैसा कि आप देख रहे हैं मैं जिदर भी यह mobile कर रहा हूँ यह laptop में आसानी से दिखाई दे रहा है यह है इसकी settings यह audio player यह audio की setting है अगर आप यह record करना चाहते तो यहाँ पर click करना है यह recording आपके mobile में save हो जाएगी फोटो लेना चाहते तो यह tech photo यहाँ पर click करना होगा आपको यह देखे फ्रेंट्स आपको लग रहा होगा I hope दोस्तों आपको यह video पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो please subscribe and like जरूर करें thank you